हेलो फ्रेंड्स, मैं अनुपम, आप सभी का मेरे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में हम पोहा की नमकीन बनाएंगे जो खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। चलिए बनाना शुरू करते हैं।
नमकीन बनाने के लिए सबसे पहले कढ़ाई में हमने एक चम्मच तेल ले लिया है। तेल भी गर्म हो चुका है। अब हम एक कटोरी मूंगफली के दाने तल लेते हैं। चलाते हुए ऐसे ही लो मीडियम फ्लेम पे तल लेना है इनको। हाई फ्लेम पे नहीं तलना है, नहीं तो जल जाएंगे और अंदर से पकेंगे नहीं। देखिए कलर चेंज हो चुका है। अब हम इनको निकाल लेते हैं। अब हम जाली वाली छन्नी से निकाल लेते हैं जिससे एक्स्ट्रा तेल कढ़ाई में चला जाए। अब हम उसी कढ़ाई में ही नारियल तल लेते हैं। छोटा छोटा हमने काट लिया है। इनको भी रोस्ट कर लेते हैं। लो मीडियम फ्लेम पे ही हल्का सा भून लेना है। देखिए कलर चेंज हो चुका है। अब हम इनको निकाल लेते हैं। अब हम इसी तेल में काजू तल लेते हैं। इनको भी लो मीडियम फ्लेम पे ही तलना है। इनको भी निकाल लेते हैं। अब हम मखाना तल लेते हैं। एक कटोरी हमने मखाना ले लिया है। देखिए ये भी क्रिस्पी दिखने लगे हैं। अब हम इनको भी निकाल लेते हैं। अब हम कढ़ाई को हल्का सा साफ़ कर लेते हैं। थोड़े से किशमिश भी रोस्ट कर लेते हैं, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। देखिए किशमिश हल्का सा फूल चुके हैं। अब हम इनको निकाल लेते हैं। अब हम उसी कढ़ाई में एक चम्मच तेल ले लेते हैं और तेल को गर्म हो जाने देते हैं। अब हम पोहा ले लेते हैं। इसे चूरा भी कहते हैं। ये नॉर्मल पोहा है, ना ज़्यादा मोटा है ना ज़्यादा पतला है। इसको लो मीडियम फ्लेम पे ऐसे ही रोस्ट कर लेना है। थोड़ी देर में यह पोहा फूलने लगेगा और क्रिस्पी हो जाएगा। देखिए कलर चेंज होने लगा है और पोहा हमारा फूलने लगा है। थोड़ी देर में अच्छे से फूल जाएगा, लाई जैसे दिखने लगेगा। देखिए कितना अच्छा फूल चुका है और कलर भी चेंज हो चुका है। देखिए परफेक्ट तैयार हो चुका है। अब हम इसको निकाल लेते हैं एक थाली में। देखिए कितना अच्छा रोस्ट हो चुका है।
अब हम एक थाली में निकाल लेते हैं। अब हम इसी कढ़ाई में एक चम्मच तेल और डाल देते हैं और हल्का सा गर्म हो जाने देते हैं। अब हम एक कटोरी पोहा पतला वाला फ्राई कर लेते हैं ऐसे ही। ऐसे ही चलाते हुए रोस्ट कर लेना है। हल्के हाथ से ही चलाना है जिससे टूटे नहीं। थोड़ी देर में ये भी पोहा फूल जाएगा। देखिए कितना अच्छा फूल चुका है और कलर भी चेंज होने लगा है। देखिए परफेक्ट रोस्ट हो चुका है। अब हम इसको एक प्लेट में निकाल लेते हैं। अब हम इसी कढ़ाई में फिर एक चम्मच तेल डाल देते हैं और दो कटोरी लाई फ्राई कर लेते हैं। ऐसे ही चलाते हुए इसको भी भून लेना है। थोड़ी देर में यह चलाते हुए क्रिस्पी हो जाएगी और कलर चेंज हो जाएगा। देखिए हल्का सा कलर चेंज हो गया है, ब्राउन दिखने लगी है लाई हमारी। अब हम इसको निकाल लेते हैं और कढ़ाई अच्छे से साफ़ कर लेते हैं। अब हम एक चम्मच तेल डाल देते हैं। अब एक छोटी चम्मच जीरा डाल देते हैं, एक छोटी चम्मच राई दाना डाल देते हैं, आधी छोटी चम्मच सौंफ, क्रश की हुआ धनिया के बीज और दो हरी मिर्च। सारी चीज़ें अच्छे से भून लेते हैं। अब करी पत्ता डाल देते हैं, इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है नमकीन का। अब हम सारी चीज़ें जो रोस्ट करके रखे थे उसको डाल देते हैं। एक छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक छोटी चम्मच काला नमक, एक छोटी चम्मच सफ़ेद नमक, थोड़ा सा चाट मसाला। अब हम सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। गैस का फ्लेम लो कर देना है एकदम। अब हम चूरा डाल देते हैं जो फ्राई करके रखा था और लाई डाल देते हैं और पतला वाला चूरा डाल देते हैं और सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। ये क्रिस्पी नमकीन खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है, बच्चों को तो बहुत ही पसंद आती है और चाय के साथ में मज़ा ही आ जाता है। इसको एक महीने के लिए स्टोर करके भी रख सकते हैं, सफ़र में भी ले जा सकते हैं और खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और अपने फैमिली मेम्बर और दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। देखिए अच्छे से मिक्स हो चुकी है।
और कितनी क्रिस्पी और सुंदर दिख रही है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आपको अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। तब तक रखिए अपना ढेर सारा ख्याल।